हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम एक ऐसी लड़की की तहानी देखेंगे, जो दुनिया के सबसे अनलखी लड़की है, लेकिन फिर उसका सामना एक मैजिकल कैट से होता है, और इससे उसके लाइफ पूरी तरहा बदल जाती है, तो चलिए देखते हैं उसकी अमेजिंग स्टोरी क तो मूवी के शुरू में हम सैम को देखते हैं, जो अपनी फ्रेंड हेजल के साथ वीडियोज बना रही है, और पता चलता है कि वो दोनों यहां एक और्फिनेज में रहती है, तब ही अचानक उनकर सारा सेटप तूट जाता है, और हेजल कहती है कि तुमारे किसमत तुस अच में बहुत खराब है, और हमें तुमारे लिए गुड़ लग टूणना होगा, फिर वो अपने एकटे कियोए कुछ लखी आइडम्स उसे दिखाती है, और बताती है कि आप मुझे बस एक लखी कोईन की जरूरत है, और फिर कोई नो कोई मुझे अड़ोग्ट जरूर क ही है, हेजल ही सुनकर उदास हो जाती है, क्योंकि बड़ी हो जाने के कारण सैम को अनाथ आले छोड़ कर जाना होगा, सैम वार्डन से रिक्वेस्ट करती है कि मैं हेजल के डॉक्ट होने तक यही रुपना चाहती हूं, लेकिन वोर्डन कहती है कि अब तुम 18 साल की हो चु तुम से मिलने जरूर आउंगी, और होफुली मेरे पास तुमारा लखी को इन भी होगा, बाहर एव उसे उसका समान देती है, जिसमें उस वक्ट की पिक्चर है, जब पहली बार किजी ने उसे अडोप्ट किया था, लेकिन अन्म लखी होने के कारण को जादा दिन उनके सा करना है, आगे सम अपने अपार्टमेंट की चावी को भी गडर में गिरा देती है, और एव एक नई चावी देकर बोलती है, कि जल्दी ही तुमारा लग चेंज हो जाएगा, सुबा भी हम उसके बैड लगकी कुछ जल्कियां देखते हैं, जहां वो कोई भी काम ठीक से नह आगी मचाती है, तंग आकर वो सम को बाहर ले आता है, और कहता है कि शोपिंग कार्ट संभालने में तो कोई प्रोब्लम नहीं हो सकती, अगले दिन सम हेजल से मिलने जाती है, जहां बार्डन से पता चलता है कि हेजल की फोस्टल फैमली ने अपना प्लैंट कैंसल कर दिया है कि उसका गुडलग कहीं रुका हुआ है, और वो सैम से उस लगई को एक कुछ जल्दी से टूनने को कहती है, आगे हम सैम को एक सेंटविच खाते वे देखते हैं, और तभी एक ब्लैक कैट नहीं से आकर उसके पास बैट जाती है, सैम भूका समझकर सेंटविच का एक ट जाती है, और सैम देखती है कि नीचे जमीन पर एक कोई पड़ा हुआ है, और वो उसे उठा कर अपनी पोकेट में रख लेती है, सुबा आप खुलने पर वो देखती है कि आज उसके सारे काम अच्छे से हो रहे हैं, जैसे होमवक अपलोड होना, मैजिंग सोक्स मिलना और में एक लाकी कोईन है, फिर वो अनाथ हाले में बोडन को कॉल करती है, और बताती है कि शाम को महिजर को एक सप्राइज देने वाली हूँ, स्टॉर में वे उसका दिन बहुत अच्छा जाता है, और मार्विन को यकीन नहीं होता कि एक ही दिन में वो इतनी एफिशेंट कैस उसे बताती है कि कैसे कल उसे यहा एक लगः कोइन मिला था, छेटि Biraz कर दिया, यह सुनकर वो जैसे कैट चॉंक चायती है, उसके उसे बहुत हरान होती है, और तब ही वो कोईन जीसाor बना हुए है, और वो समझ जाती है कि वो coin इसी cat ने मुझे दिया था वो cat से वैसा ही एक और coin देने को कहती है लेकिन देखती है कि cat तो उससे डरकर भाग रही है वो भी उसका पीछा करती है लेकिन बहुत कोशिश करने पर भी cat उसके हाथ नहीं आठी और इससे Sam मुदास हो जाती है तब ही उसे कुछ आवाज सुनाई देती है और वो देखती है कि पीछे गली में वो कैट बैठी हुई है जो एक पोटल खोल कर उसमें कूच जाती है सैम को ये सब थुड़ा अजीब लगता है लेकिन कोईन लेने के चक्तर में वो भी उसके पीछे उस पोटल में चली जाती है और वो उसे एक दूसरी दुनिया में ले आता है कैट उसे वहाँ देखकर डर जाती है और कहती है कि एक इंसान को यान नहीं आना चाहिए था सैम कहती है कि अगर ऐसा है तो मैं यहां से चली जाऊंगी लेकिन उसके बदले मुझे एक लगी कोईन चाहिए तब कैट उसे बताती है कि तुम इस बख गुटलग सिटी में हो और अगर किसी ने तुमें देख लिया तो मेरे लिए प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी तब ही कुछ आवाज सुनकर वो सैम को छुपने को कहता है और वो देखती है कि तो लेपरिकोंस वहां उसे मिलने आए है पता चलता है कि इस कैट का नम बोब है और जो कोईन सैम ने गुमाया था वो ये कैट सबने ट्रेवल के लिए यूज करती है और बिना इसके बोब सीटी के अंदर नहीं जा सकता सैम को ये भी पता चलता है कि सीटी के अंदर एक कोईन डिपो है जहां से ये सारे कोईन से इशू किये जाते है और वो बोब से कहती है कि क्यों नहां अंदर जाकर एक और कोईन ले आए जिससे हेजल के साथ सब तुम्हारी भी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी बोग भी कुछ सोच कर उसकी बात मान जाता है और सैम कहती है कि फिलाल अंदर जाने के लिए तुम मेरे बटन का यूज़ कर सकते हो आगे उनका सामने एक कैप्टन नाम के लेपरिकॉन से होता है जो यहां की सिक्योर्टी हैड है लेकिन उस बटन की मदद से बोग और सैम उसे बच निकलते हैं फिर बोग उसे लेपरिकॉन की लोकर रूम में ले आता है और बताता है कि ये मेरे दोस्ट जैरी का लोकर है जिसकी जॉब इस वब कोईन डिपो में है सैम वो कपड़े बहंतर एक लेपरिकॉन बन जाती है और बोग सब को बताता है कि ये लेपरिया नाम के एक मैजिकल कंट्री से आई है जहांके लेप इस बहुत बढ़े होते हैं आगे वो जैरी से मिलने उस कोईन डिपो में आते हैं जो सैम के साइस को देखकर बहुत इंप्रेस होता है और तब वोग उसे कहता है कि सैम कोईन डिपो का एक टूर करना चाहती है जैरी इसके लिए तयार हो जाता है और बताता है कि आज हम कोईन्स को पॉलिश करने वाले हैं और तुम भी इसमें हमारी मदद कर सकती हो सैम वहां उन कोईन्स को चुराने की कोशिश करती है लेकिन देखती है कि एक सकिंग मशीन उने खीच कर उपर ले जाती है और तब ही उसके हाथ में अपना खुद का बटन आ जाता है जल्दी ही सैम के बैडलत से वहां गड़बर हो जाती है और वो बटन भी उससे छूट कर उस मशीन में चला जाता है लेप्टिकोंस बिल्डिंग को खाली करा लेते हैं और वोब सैम को बताता है कि अब कैप्टिन को बटन के बारे में पता चल जाएगा और हमें कोईन को भूल कर यहां से निकल जाना चाहिए तब ही उनसे मिलने जैरी बहां आता है और सैम उसे सारी सच्चाई बता देती है कि कैसे वो यहां एक कोईन चुराने आये थे जैरी यह सुनकर घबरा जाता है और कहता है कि कैप्टैन इसके लिए दुमें बैड लग सिटी में बेज़ देगी जो बुट लग सिटी के ठीक नीचे बनी हुई है फिर वो उने एक बनी ड्रोन के बारे में बताता है जो किसी भी खोएवे कोईन को टून सकता है लेकिन उसे चलाने के लिए लग क्रिस्टल की जरूरत पड़ेगी फिर वो सब उस लग क्रिस्टल को लेने जाते हैं जिसे बनाने वाले कुछ पिक फॉर्मेन है और सैम वहाँ एक बड़े से ड्रैदन को देखती है जैरी बताता है कि ये गुडलेग सिटी की मेर बेव है और इसके पास ऐसी पावर्स है जिसे ये बैडलग को कहीं से भी स्मेल कर सकती है आगे हम उन पिक्स को वो क्रिस्टल बनाते वे देखते हैं और वो उसमें से एक कुछ चुरा लेते हैं फिर जैरी उन्हें कंट्रोल रूम में जाने को कहता है और खुद उस बनी ड्रोन को एक्टिवेट करने जाता है इधर बॉब सैंड को रेंडॉमाइजर मशीन दिखाता है जिस पर गुड लग और बैड लग के दो स्टोन्स लगे हुए हैं जो गुड लग और बैड लग के क्रिस्टल को अपने और खीचते हैं और फिर सप्लाइ लाइन्स के तिरूम ने दुनिया भर में पहुंचाते हैं आगे हम उने उस ड्रोन को एक्टिवेट करते वे देखते हैं जो पोडल से निकलकर सिटी के सीवर प्लांट में जाप पहुंचता है और वहां उस पॉइन को डून लेता है तब ही वो स्क्रीन पर कैप्टन को देखते हैं जिसे बटन की सच्चाई का पता चल जाता है और वो कहती है कि जल्दी ही मैं उस चोड को डून निकालूंगी इधर ड्रोन पहले लेकर वापस आ जाता है लेकिन इससे पहले कि जैरी उसे पकड़ पाए वैक्यों मुसे खीच के पैटलक सिटी में ले जाता है तब जैरी उन्हें बताता है कि ड्रोन पहले सोटिंग फैसिलिटी में जाएगा जो बैड लोग और गुटलक सिटी के पीच में बनी हुई है और सैम और बोबू से लेने चले जाते हैं लेकिन सैम से बटन दबाने में गल्दी हो जाती है और इससे वो सीधा नीचे बैड लग सिटी में आ जाते हैं जिसकी ग्रैवटी गुटलक सिटी से बिलकुल अलग है वहाँ एक एकसेटेंट से वो दोनों अलग हो जाते हैं और बोब सैम को सोटिंग फैसिलिटी में आने का रास्ता बताता है जो टावर नमबर 13 से होकर निकलेगा और कहता है कि मैं वहाँ तुम्हारा इंतिजार करूँगा सैम देखती है यहाँ दोहर तरफ मॉंस्टर भरे हुए हैं और उनसे बचते वे वो एक रूम में छुप जाती है जहाँ एक बोक्स में कुछ गुर्लक ट्रिस्टर्स रखे हुए है वहाँ से निगल कर वो बैडलक सिटी में आती है और थोड़ी प्रोब्लम का सामना करने के बाद फाइनली उस टोबर 13 तक पहुँच जाती है यहाँ उसे बोक का बचाया वो सीकेट रास्ता नजर आता है और उसके होते वे वो सोटिंग करसिलिटी में आ जाती है जहाँ बोक दूसरी तरफ उसका बेट कर रहा है यहाँ उनका सामना जैफ नाम गेक यूनिकॉन से होता है जो नेचर वाइस बहुत फ्रेंडली है और उसका काम है अपनी मशीन से बैडलर को रेंडोमाईजर में बेजना यहाँ यह भी पता चलता है कि जैफ बेब का पुराना प्रेमी है लेकिन अब वो दोनों इस दूसरे से कभी नहीं मिलते क्योंकि बेब को बैडलर बिल्कुल पसंद नहीं है फिर जैफ उन्हें उनका ड्रोन वापस करता है लेकिन बताता है कि कोईन को तो मैंने कोईन डिको में बेज़ दिया है ताकि उसकी अच्छे से सफाही हो सके वोग को लगता है कि अब उन्हें कैप्टन से कोईन नहीं बचा सकता और तब सैम उसे अपना आइडिया बताती है कि वो बैडलर क्रिस्टल लेकर बेब से मिलने जाएगी और हो सकता है कि वो मदद करने के लिए उसे एक लगी कोईन दे दे बेब भी सनोकी लेप्रिकॉन को देखकर बहुत इंप्रेस होती है लेकिन देखती है कि उसके पैर में तो एक बैडलर क्रिस्टल चिपका हुआ है जिसका असर काफी दिन तक रहता है सैम भी अन्लगी होने के एक्टिंग करती है और जैसा कि उसने सोचा था बेब उसे अपना एक लगी कोईन देती है और कहती है कि ये तुम्हारे बैडलर को खत्म कर देगा सैम उसे लेकर वाफस बोब के पास आती है लेकिन देखती है कि कैप्टन ने उसे पकड़ लिया है और वो उसे बैडलर क सिटी में ट्रांसफर करने वाली है सैम तुरांट जाकर उसे रोक लेती है और वो कोईन देकर कहती है कि बोब ने गलती से इसे किरा दिया था कैप्टन को बोब को छोड़ना पड़ता है और बोब सैम से पूछता है कि ये कोईन तो तुम हैजल को देना चाती थी तब सैम कहती है कि तुम्हें फसाकर में हैजल की मदद नहीं करना चाती और वैसे भी मेरे पास एक ऐसा प्लैन है जिसमें हमें कोईन किस जरूरत ही नहीं पड़ेगी फिर वो गोब को लेकर जैफ की बैडलग मशीन के पास आती है और कहती है कि अगर मैं इसे ही बंद कर दूँ तो दुनिया में बैडलग जाना बंद हो जाएगा और हमारी सारी प्रॉब्लम्स भी सॉल्व हो जाएंगी जैफ से चुपते वे वो उसकी मशीन को बंद कर देते हैं और देखते हैं कि दुनिया में अबस गोडलग की जा रहा है फिर वाड़े के मुताबिक सैम वहां से वापस जाने लगती है लेकिन पदा चलता है कि वैक्यूं से बैडलग लीक हो रहा है इदर जैफ पर अपने मशीन को देख लेता है और भाग कर उसे स्टार्ट करने जाता है वोग और सैम उस रेंडमाइजर को चेक करने आते हैं और तब एक देज प्रेशर के साथ बैडलग पूरे गोडलग सिटी में फैल जाता है इससे वहाँ के सारी फैसिलिटिस नश्ट हो चाती है और सप्लाइ लाइन से सिरफ बैडलग दुनिया में जाने लगता है इसका असर हेजल की किस्मत पर भी पड़ता है और वो देखते हैं कि उसकी फोस्टर फैमली आज भी नहीं आई बैड में सिट्वेशन को चेक करने आती है और देखती है कि रेंडमाइजर के दोनों स्टोन नश्ट हो गए है और इससे लग की सप्लाइ लाइन पूरी तरह से बंद हो गई है यहाँ बैड को सैम की सच्चाई का भी पता चलता है और वो कहती है कि देखो तुमारी गलती ने क्या कर दिया और अब दुनिया में गुड लग और बैड लग नाम की कोई चीज नहीं है कैप्टेन और जैरी वे बोब से बहुत डिसपॉइंट होते है और वो सैम से कहता है कि यह सब मेरी ही गलती है और मुझे तुमें पहले ही वापस बेच देना चाहिए था सैम इसे ठीक करने का तरीका पूछती है लेकिन बोब कहता है कि बिना स्टोन के रेंडमाईजर चालू नहीं हो सकता और स्टोन्स बनाने के लिए हमें क्रिस्टल की जरूरत पड़ेगी ये सुनकर सैम को कुछ याद आता है और वो बताती है कि उसमें बैडलग सिटी में कुछ गुर्लग क्रिस्टल देखे थे और वो उसे लेने वापस नीचे जाते है सैम उन्हें उस रूम तक लेकर आती है और पता चलता है कि ये तो एक मॉस्टर बार है जिसका मालिक रूटी नाम की एक जाइंट रूट है और वो और बोब एक दूसरे को पहले से जानते है सैम रूटी को उपर हुई प्रोग्लम के बारे में बताती है और कहती है कि हम यहां कुछ गुर्लग क्रिस्टल लेने आए है तब रूटी ने एक जार दिखाता है जिसे गुडलग के लिए उसमें अपनी गेम मशीन में लगाया हुआ था और कहता है कि इसे तुम अपने साथ ले जा सकते हो और जैसे ही रेंडोमाईजर ठीक हो जाएगा मैं इने फिर से ही कट्ठा कर लूँगा सैम उसे कुछ बैडलग क्रिस्टल भी मांगती है और उने लेकर वो बेब के पास आ जाते हैं और हम देखते हैं कि जैफ भी उनके साथ आया है बेब जैफ को दोबारा देखकर बहुत कुछ होती है और तब वो उसे वो जार दिखाते हैं जैफ बेब से कहता है कि तुम्हारी आगे इन क्रिस्टल्स को स्टॉन में बजल सकती है और बेब भी ऐसा करने में बिल्कुल देर नहीं करती जल्द ही वो क्रिस्टल्स स्टॉन में बजल जाते हैं लेकिन पता चलता है कि बेब ने गुड लग के तो अपनी स्टस बनाए हैं। सैम उससे इसका कारण पूछती है और बेब बताती है कि अब मशीन में बस गुड लग स्टोंस ही लगेंगे क्योंकि वो दुनिया से बैड लग को हमेशा के लिए मिटाना चाहती है। फिर वो स्टोंस को उस मशीन पर लगाने लगती है लेकिन सैम कहती है कि मैं उसे ऐसा नहीं करने दूंगी। वो बैड लग सिटी की उल्टी ग्रैविडी का फायता उठाती है और बेब से पहले मशीन के दूसरे होल तक पहुँचाती है। वो कहती है कि दुनिया को गुड लग के साथ बैड लग की भी जरूरत है और ये दोनों मिल दर ही इस बैलेंस को बना सकते हैं। लेकिन बेब का मानना है कि बैड लग हमेशा चीजों को बिगारने का काम करता है और गुड लग सिटी का ये हाल भी उसी की बज़ा से हुआ है। तब सैम उसे पताती है कि यहां जो कुछ हुआ वो सब मेरी गलती है और बैड लग मॉंस्टर्स तो असल में तुमारी मदद करने आए हैं। फिर वो बैड को जेफ की याद दिलाती है कि कैसे वो हमेशा से उसे बहुत प्यार करता है और बैड भी उसकी बास समझ जाती है। और रूटी को वो गुड लग स्टोन गिफ्ट करते हैं। वेव भी उनसे अपनी सारी दुश्मनी बुला देती है और हम लोग मिलकर उने पार्टी करते वे देखते हैं। कैप्टन बॉब से वापस जोग पर आने को कहती है लेकिन उसने तो कुछ औरी सोच रखा था और वो कहता है कि अपसे मैं सैम की फैमली बन कर रहना चाहता हूं। और सैम ये सुनकर उसे गले से लगा लेती है। आगे कसीन एक साल पाता है जहां सैम ने अपने बैडलब को एकसेप्ट कर लिया है और फिर वो बॉब को लेकर हेजर से मिलने जाती है। तैंक्य।